उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष bhupendra chaudhary हमारे साथ मौजूद हैं और Meerut पहुंचे हैं और Meerut में सदस्यता अभियान और सेवा पखवाड़े को तेजी देंगे। आ, सबसे पहले इस कार्यक्रम के बारे में ही बात कर लेते हैं। सेवा पखवाड़े का आज कार्यक्रम है और जिस तरीके से सदस्यता अभियान चल रहा है उसमें क्या आगे बीजेपी का कदम रहने वाला
हम लोग 17 सितंबर से माननीय प्रधानमंत्री जी के जन्मदिन से 2 अक्टूबर तक महात्मा गांधी जी की जयंती तक लगातार सेवा पखवाड़े के माध्यम से अलग-अलग कार्यक्रमों की रचना पार्टी ने की है। उसमें रचनात्मक काम भी है, रक्तदान शिविर भी है, सेवा के काम भी है, है मेडिकल हेल्थ कैंप भी है। हमने अधिकतम सदस्यता अभियान भी लिया है, मन की बात का कार्यक्रम भी है। महात्मा गांधी जी की जैन जयंती पर हम स्वच्छता और जो स्वदेशी का उनका संकल्प था उसे आगे बढ़ा रहे हैं। तो लगातार हम अपने कार्यक्रमों के माध्यम से, सेवा रचनात्मक कामों के माध्यम से भी भारतीय जनता पार्टी जन जन के बीच में जा रही है। सदस्यता अभियान, हमारी पार्टी एक लोकतांत्रिक पार्टी है और हम लोग अपने संगठन का गठन भी लोकतांत्रिक तरीके से करते हैं। तो हम लोग साधारण मेंबरशिप पहले हम कर रहे हैं और हमारा लक्ष्य है कि उत्तर प्रदेश में 2 करोड़ से अधिक सदस्य हम लोग बनाएंगे और सभी बूथों पर गठन करेंगे, क्योंकि हमें बूथों का गठन करना है। उसके बाद मंडल, जिला, प्रदेश और फिर हम सक्रिय सदस्यता करेंगे और सक्रिय सदस्यता के बाद हम लोग फिर आगे अपने संगठन के गठन की प्रक्रिया पूरी करेंगे।
है? यूपी में उपचुनाव भी है 10 सीटों पर और Akhilesh यादव की अगर बात करें तो लगातार ट्विटर के माध्यम से हो या मीडिया के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी को कभी भ्रष्ट बता रहे हैं, कभी कुछ बता रहे हैं, इसको लेकर आपका क्या कहना है?
नहीं, भ्रष्टाचार के जो मापदंड है वो समाजवादी पार्टी बेहतर बता सकती है। किस प्रकार से उनके समय भ्रष्टाचार, अराजकता, गुंडागर्दी, बेईमानी और पूरा प्रदेश दंगाइयों के हवाले था और सरकारें दंगाइयों के साथ खड़ी थी। ये उनका चेहरा जनता सब जानती है, किस प्रकार के मुजफ्फरनगर की घटनाएं हुई, किस प्रकार से अलग-अलग हमारे न्यायालय परिसरों में बम विस्फोट हुए और उनके जो आतंकवादी जो लोग उसमें पकड़े गए, सरकार उनके मुकदमे वापस कर रही थी। वो तो धन्यवाद करता हूँ, हमारी सजग है न्यायपालिका, न्यायपालिका की सजगता के कारण वो अपने इस एजेंडे में, तो अपराधियों के साथ कौन खड़ा है ये पूरा प्रदेश जानता है। समाजवादी पार्टी के चरित्र को पूरा प्रदेश जानता है। भारतीय जनता पार्टी, हमारा जो संकल्प है, बिजली, पानी, सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, इस सारे पैमानों पर भाजपा काम कर रही है। जहां तक आपने उपचुनावों की बात कही है, हम सदस्यता अभियान चला रहे हैं, घर घर जा रहे हैं और अपनी पार्टी का जो एजेंडा है, हमारा जो कमिटमेंट है, उस संकल्प के साथ जैसे भी आचार संहिता लगेगी, हम अपनी प्रत्याशी चयन की प्रक्रिया को पूरी करके योगी जी के नेतृत्व में 10 की 10 सीटें पूरी ताकत से लड़ेंगे।
यूपी में अगर एनकाउंटर होता है तो Akhilesh यादव कहते हैं कि जाति बिरादरी देखकर एनकाउंटर किया जा रहा है।
ये लोग अपराध में भी और अपराधियों में भी जाति ढूंढ रहे हैं। हमारी सरकार की प्राथमिकता में अपराध का और अपराधियों के प्रति कठोरता का व्यवहार, विधि सम्मत कठोरता का व्यवहार हम लोग कर रहे हैं। जो दोषी है, जो अपराधी है, किसी जाति समुदाय का है, सरकार उसके खिलाफ कार्रवाई करेगी।
तो आपको क्या लगता है कि किस तरीके के बयानबाजी क्या दर्शाने का प्रयास कर रहे हैं?
इन, इनका एजेंडा समाज में जाति, भाषा, क्षेत्र के नाम पर विभाजन करके अपना राजनीतिक एजेंडा सेट करना है, देश को कमजोर करना है। और इनके इंडी गठबंधन का जो राहुल गांधी जी हैं, इनके जिस प्रकार से विदेशों में आप बयान देते हैं, उससे कहीं ना कहीं देश की जो भूमिका है आज हमारी दुनिया में, उस भूमिका को ये लोग ख़त्म करना चाहते हैं, देश को बदनाम करना चाहते हैं।
पश्चिमी उत्तर प्रदेश को अलग राज्य बनाने की मांग की संजीव बालियान ने, आप ही के बड़े नेता है, उसको लेकर क्या कहना है? बस एक आखिरी सवाल है।
भारतीय जनता पार्टी छोटे राज्यों के पक्ष में है। संजीव बालियान जी का बयान पार्टी का बयान नहीं है, लेकिन उसके लिए राज्य पुनर्गठन आयोग बने, एक विधिक प्रक्रिया है, वो पूरी हो, आयोग अपनी रिपोर्ट दे और सरकारें उस पर यथायोग्य निर्णय करे।
ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए।
और संजीव बालियान बड़ा नहीं था, छोटा भाई है हमारा।
ठीक है, ठीक है। तो ये थे हमारे साथ प्रदेश अध्यक्ष bhupendra chaudhary, जिनका ये कहना है कि संजीव बालियान का जो प्रदेश, अलग प्रदेश बनाने का बयान था वो पार्टी का बयान नहीं था, वो उनका निजी बयान था। अनमोल शर्मा, TV9 uttarpradesh, Meerut.